मुर्गे पर और लगता है कि आएक दम खतम कर देंगे एक दम से फिनिस करना चाहते हैं और एक कई शुरूपे का विजयता बनना चाहते हैं आज जो पहले अक्षा मुर्गा चाहा ओको कि यहां से हम लोग आपने यहां पर बनाया है नाया द Ayrain के शराईों के लिए तो इसको जो तीन मिश फाइनल कर देते हैं या उसके बाद कोई भी इसको फाइनल कर पाता है पहले ले से हमारे SB चैलेंज की ओर से 21 रूपे का नगत पुरसकार दिया जाएगा आईए शुरू करते हैं वन तू थिरी सुरू हो जाए आप लोग दोनों महारती जुट चुके हैं मुर्गा खाने के लिए और देखते हैं हमारे बगल में बैठे हैं राम मिलन जी और उसके बगल में बिनोज जी दोनों महारती माहिर हैं चैलेंज आज स्विकार किये हमारे SB चैलेंज पर जवर्जस चैलेंज आपको दिखाया जा रहा जितने भी दर्सक हमारे देख रहे हैं इस वीडियो को प्लीज प्लीज आप लोग सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताए हमें आप और राम मिलन जी तो मज़े देखते हैं दोनों चेलेंजर कितने समय में फिनिस करते हैं इस मुर्गा को और 21 रूबय का पुरसकार लेके जाते हैं जो पहले खायेगा वह इनाम की रासी पाएगा तो दोनों चेलेंजर मसकत कर रहे हैं और विनोज जी तो एकदम तूट पाए हैं मज़े ले लेके खा रहे हैं और आप लोग अपना सिर्फ और सिर्फ चैलेंज पर ध्यान दीजिए आप लोग को काफी लोग देख रहे हैं तो दर्शकों से हमारा देदन है कि आप सब इस चैनल को यस भी चैलेंज को सब्सक्र सब्सक्राइब करें और जो हमने टाइम फिक्स किया है तीन मिनट का समय लोगों के दे रखा है लेकिन अगर तीन मिनट में नहीं फिनिस कर पाते हैं तो जो सबसे पहले फिनिस कर पाएगा उसको इनाम की राश दिया दी जाएगी नगद एकई सुरूप है तो जो समय अभ सब्सक्राफी मृगे को किनिस कर पाएंगे लेकिन उसके बाद भी हमने बोल रखा है कि आप खार हैं इने सबस्ट केिसा है कि बतक्राइंगे deal पाइसी बता रहे हैं विनोज जी मस्त हैं पानी पानी आप भी पीछ सकते हैं राम मिलन जी कोई ऐसा नहीं है कोई बात नहीं है आप हाई यह लगता है कि विनोज जी अभी तक के विजयता समझ में आ लेकिन राम मिलन तो बहुत ही माहिर हैं बहुत सातिर हैं राम मिलन जी और हम कैमरा मैंन से चाहेंगे कि एक दम आप निगाह जमा के रखिएगा कोई चीटिंग नहीं होगी और जो पहले फिनिस करेगा इस मुर्गे को 21 रूपे का हगदार होगा तो लमसम हमें जहां तक अंदाजा लग रहा है टाइम तो इन लोगों ने अपना खतम कर चुके हैं लेकिन अभी भी देखते हैं पहले दोनों महाराथियों कौन पहले फिनिस करता है इस मुर्गे को तो एस बी चैलेंज पर रहा आज जवर्जस्त कंपटीशन लगा है जवर्जस्त चैलेंज लगा है मुर्गा का ख़ला मुर्गा भुना मुर्गा तो आप लोग आप लोग सिर्फ अपना टार्गट देखिए अपना टार्गट देखिए आप लोग अपना सिर्फ संधीब जी एकदम मौन हो चुके हैं सिर्फ आनंद ले रहेंगी कैसे दोनों महारती मुर्गा को खा रहे हैं निचोल हो रहे हैं एकदम चुट चुके हुए हैं और बिनोट जी अभी तक के महारती समझ में आ रहे हैं विजेता लेकिंट राम बिलन भी किसी से नहीं और लगता है कि आज राममिलन हमारी बात को सुन लिए है और तूट कर देंगे एक्दम से फिनिस् करना चाहते हैं और विजयता बना चाहती है आज 25 पर तो जबर रुट में राम निलें जी अभिश्य टाइम ख्तम हो चुका है मिनेट हुने वाले हैं हमारे टाइमर में पाइकर होने कोने वाले करिए这么 Carl ये 50 नहीं हुआ है सो और लगता है कि अपना ढाल तलुमार रख कुके हैं और इस पे और सिर्फ दिखाई दे रहे हैं challenge मैं तो रमिलां जी एक बार जोरदार मिलंग के लिए प्राओं जाए क kier थे मेरे भाव यह द्रवाद है कि खतम करना चाहते है राम बिलन जी और टाइम जो हुआ है यह लमसम छे मिनट लग जाएगा इन्हें फिनिस करने में तो बिनोज जी हतासा मान चुके हैं मतलब चैलेंज से बाहर हो पहले से ही ढाल तलवार रख चुके हैं लेकि राम बिलन अभी भी टूटे हुए है दम जब कर रहे हैं तो आज के विजयता हुए है राम बिलन जी पहले आप हाथ हो लीजिए उसके बाद आप इनाम की रास आपको नगत दे जा रही है इनको 21 रुपए की रास नगत दे दी जा रही है राम बिलन जी अपना पुरसकार ले और जोड़दार ताली दर्सकों से चाहें बाद के आवरे